तो भाई इस वीडियो में हम तीन सिक्के उछालेंगे और फिर हम उस सूरत हाल का इम्कान मालूम कर लेंगे जिसमें कम से कम एक हेड आ रहा हो। भाई इस सवाल के जवाब तक पहुंचने के लिए हमें पहले सारी मुमकिनात देखनी होंगी। अब अगर हम तीन सिक्के उछालते हैं या तीन दफ़ा एक ही सिक्का उछालते हैं बारी बारी, तो हमें हेड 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 भी मिल सकता है, हेड हेड टेल भी मिल सकता है। ये भी हो सकता है कि पहली दफ़ा हेड आए, दूसरी दफ़ा टेल आए और तीसरी दफ़ा फिर से हेड आए। फिर ये भी हो सकता है कि पहली दफ़ा हमें हेड मिले, दूसरी दफ़ा टेल और तीसरी दफ़ा भी टेल मिले। ये भी हो सकता है कि हमें पहली दफ़ा दुम यानी टेल मिले और बाकी दो दफ़ा सर यानी हेड मिले। फिर ये भी हो सकता है कि हमें पहली दफ़ा टेल मिले, फिर हेड मिले, फिर टेल मिले। और ये भी हो सकता है कि पहली दो दफ़ा हमें टेल मिले और फिर हेड मिले। और ये भी हो सकता है कि हमें तीनों दफ़ा ही टेल मिले। मेरे ख़्याल से इसके अलावा और मुमकिनात हमारे पास नहीं बचती। तो ये कुल एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ मुमकिनात हैं हमारे पास। चलें फिर अब कम से कम एक दफ़ा हेड आने के इम्कान को देख लेते हैं। भाई कम से कम एक का मतलब ये है कि एक से ज़्यादा दफ़ा भी हेड आ सकते हैं, लेकिन ये नहीं हो कि एक भी हेड ना हो। तो भाई यहाँ सारे हेड हैं, यहाँ भी कम से कम एक हेड मौजूद है, यहाँ भी कम से कम एक हेड मौजूद है, यहाँ भी और यहाँ भी, यहाँ भी और यहाँ भी। इसका मतलब ये है कि सात मुमकिनात ऐसी हैं जिसमें कम से कम एक हेड मौजूद होता है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी फिर बराबर हो जाएगी सात बटा आठ के। भाई ये बात मुझे दोहराने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन फिर से बताने में कोई हर्ज भी नहीं है। यहाँ हमने आठ इसलिए लिखा है क्योंकि ये हमारी कुल मुमकिनात हैं। अब अगर आपको याद हो तो पिछली वीडियो में हमने ये बात की कि अगर हमारे पास आज़ाद हादसात हैं तो हम प्रोबेबिलिटी यूँ भी मालूम कर सकते हैं कि आपस में इम्कानात को ज़रब दे दें। जैसे मिसाल के तौर पे हमसे अगर हेड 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 की प्रोबेबिलिटी मालूम करने के लिए कहा जाता तो हम सिर्फ एक बटा दो को तीन दफ़ा उसी से ज़रब दे देते और हमें प्रोबेबिलिटी मालूम हो जाती। लेकिन इस तरह की सूरत हाल में हम ये चीज़ नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ हमें कोई तरतीब नहीं दी हुई, तो वो दूसरा आसान तरीका तो यहाँ पे इस्तेमाल नहीं हो सकता। यहाँ पे एक और सवाल उठता है और वो ये है कि हम आसान तरीका ढूंढ क्यों रहे हैं? ये तो वैसे भी आसान ही था। तीन दफ़ा सिक्का उछाला गया और हमने देख लिया कि भाई क्या-क्या मुमकिनात हो सकती हैं। तो बात यह है कि ये अभी आसान लग रहा है, लेकिन मान लें कि मैं कहती कि तीन के बजाय सौ दफ़ा सिक्का उछालना है, फिर आप क्या करते? भाई तब तो आठ से कई ज़्यादा मुमकिनात बनती।
घबराइए नहीं, इसका भी आसान तरीका है, लेकिन पहले इस सवाल पे वापस आ जाते हैं। फ़िलहाल इसकी प्रोबेबिलिटी निकालने का आसान तरीका ये है कि हम उस सूरत हाल का इम्कान निकाल लें जिसमें सारे टेल्स ना हों। देखा जाए तो ये बात और ये बात बिल्कुल एक बराबर ही है। अगर सारे टेल्स नहीं होंगे तो जाहिर सी बात है उसमें एक ना एक हेड तो होगा, यानी कम से कम एक हेड तो लाजमी होगा। अब ये इम्कान हम यूँ भी निकाल सकते हैं कि हम एक से तीनों दफ़ा टेल्स आने के इम्कान को माइनस कर दें। यहाँ अगर आप देखें तो टेल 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 सिर्फ एक ही दफ़ा आता है, यूँ फिर ये बराबर आ जाएगा एक माइनस एक बटा आठ के। इसको हल करेंगे तब भी हमें सात बटा आठ ही मिलेगा। बल्कि ऐसा करते हैं, इस बात को ज़रा तफसील से समझ लेते हैं। इसके अलावा जितने भी इम्कानात हैं उनमें कम से कम एक हेड तो होगा, और चूंकि सारे इम्कानात को जब हम जमा करते हैं तो हमें एक मिलता है, और बस इसलिए हमने इस सूरत हाल की प्रोबेबिलिटी मालूम करने के लिए एक से सारे टेल्स की प्रोबेबिलिटी को माइनस कर दिया। अच्छा, अब अगर आप चाहते हैं कि आप अपने जवाब को परखें तो ऐसा करें कि टेल्स के बिल्कुल ना आने के इम्कान को जमा कर दें सारे टेल्स यानी टी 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 के इम्कान में। और चूंकि ये मिसाल बाहमी खुसूसी है यानी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, इसलिए इन दोनों के बीच में कोई मिलाप तो होगा नहीं। तो इन दोनों को जब हम जमा करेंगे तो एक बटा आठ जमा सात बटा आठ बराबर हो जाएंगे आठ बटा आठ के। इसको मज़ीद हल किया जाए तो हमें एक मिलता है। तो वाकई जब हमने सारी प्रोबेबिलिटीज़ को, सारे इम्कानात को आपस में जमा किया तो हमें एक मिल गया, और इस वजह से हम पूरे यकीन के साथ कह सकते हैं कि हमारा जवाब बिल्कुल दुरुस्त था। अच्छा, यहाँ इसका इम्कान मालूम करने के लिए हमें इन सब मुमकिनात को निकालने की ज़रूरत भी नहीं थी। हम इसका इम्कान इस दूसरे तरीके से भी मालूम कर सकते थे। भाई, हर बारी में टेल्स आने के एक बटा दो इम्कान होते हैं। इस बात को तो हमने पिछली वीडियो में काफ़ी तफसील से देख लिया था। तो टी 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 का इम्कान बराबर हो जाएगा एक बटा दो ज़रब एक बटा दो ज़रब एक बटा दो के, और यूं भी हमारे पास एक बटा आठ आ जाता। अच्छा, अब ज़रा उस सवाल पर आ जाते हैं जिससे हम घबरा रहे थे, और वो ये है कि अगर हम दस दफ़ा एक सिक्का उछालें तो उन दस बारियों में कम से कम एक दफ़ा सर आने का क्या इम्कान है। भाई, मैंने वादा तो सौ सिक्के उछालने का किया था, लेकिन फ़िलहाल दस ही काफ़ी हैं। ये भी एक बहुत लंबा चौड़ा काम हो सकता है, लेकिन हम इसको उस आसान तरीके से हल करने की कोशिश करेंगे जो कि हमने बस अभी-अभी देखा था। हम इस बात को बराबर रख देंगे उस इम्कान के जिसमें एक भी टेल्स ना आए इन दस बारियों में। भाई ये दोनों बातें बिल्कुल एक बराबर हैं। अच्छा, अब इसी बात को हम एक और तरह भी दिखा सकते हैं। अब वो ये है कि ये बराबर है एक माइनस सिर्फ टेल्स आने के इम्कान के। अब अगर दस दफ़ा सिर्फ टेल्स आएंगे तो हम दस दफ़ा एक बटा दो को उसी से ज़रब दे रहे होंगे। यूँ फिर ये चीज़ बराबर हो जाएगी एक माइनस एक बटा दो की ताकत दस के। इसको मज़ीद हल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक हज़ार तेईस बटा एक हज़ार चौबीस और बस यही हमारा जवाब है। अब सोचें अगर हमें ये तरीक़ा नहीं मालूम होता तो हमें एक हज़ार चौबीस मुमकिनात बनानी पड़ती इस जवाब तक पहुंचने के लिए। तो शुक्र है कि हमें ये तरीक़ा मालूम है। और अगर आप दस के बजाय सौ दफ़ा सिक्का उछालते हैं और आपसे यही सवाल पूछा जाता है तो आप उस सूरत हाल में भी यही तरीक़ा इस्तेमाल कर सकते हैं।